सभी को मेरा नमस्कार। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं अच्छी हूँ। वेलकम है आपका मेरे चैनल Madhukevlogs में। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ बोतलों की सफाई का, क्योंकि पानी की जो बोतलें होती हैं ना, या तो फिर हम हर साल नहीं खरीदें, और अगर आपका बिल्कुल भी उन्हें फेंकने को मन नहीं करता है, क्योंकि बोतलें ज़्यादातर कितनी यूज होती हैं। अगर अच्छी कंपनी के लो तो बोतलें बहुत अच्छी से चलती हैं। और मैंने तो पूरे सीजन में बर्तन मतलब बोतलों का यूज किया है, सर्दियों में भी और गर्मियों में भी। तो देखिएगा इनकी हालत क्या हो चुकी है, अंदर से बहुत ही ज़्यादा हो गई हैं, और बाहर जो इनके किनारियाँ हैं ना, वो भी बहुत ज़्यादा पानी की जो सफ़ेद सफ़ेद से दाग हैं वो हो गए हैं। तो मेरे को आज आ, मैं काफ़ी दिन से सोच रही थी कि इन बोतलों को साफ़ करूं, और फ्रिज में रखने का टाइम भी आ गया है। अब तक तो रसोई में पड़ी रहती थी, चलो खाना वाना बना लिया या वैसे यूज़ कर लिया, लेकिन जब पीने के लिए यूज़ करना होता है तो ये देखिएगा कितने इसमें जो है ना स्पॉट्स आ गए हैं सफ़ेद सफ़ेद से, और अंदर से कितनी मतलब गंदी हो रही है बोतल। तो आज तबीयत भी ठीक नहीं थी, मन भी कुछ काम करने को नहीं कर रहा था, तो मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ बैठकर यहीं पर मतलब रूम में बैठकर ही इन बोतलों को साफ़ किया जाए, क्योंकि रसोई में मेरे से खड़े होने की हिम्मत बिल्कुल भी नहीं हो रही थी। और मैंने कहा चलो यहीं बैठकर आप आ, लोगों के साथ में शेयर किया जाए। और आ, क्योंकि देखिए ये हालत है इन डब्बों की, अब ये कैसे साफ़ होंगे ये सोचना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था। तो मैंने कहा चलो अगर काम करेंगे, ये है सोडा, तो इसके लिए जो मैंने काम इकट्ठा किया ये है विनेगर, और मतलब वाइट वाला जो विनेगर होता है। और ये भी मतलब ऐसे होता है ना कि लोकल कंपनी का होता है, साफ़ सफाई के लिए मैं इसे ही खरीदती हूँ। और ये देखिए स्प्रे का बोतल है, इसमें मैं लिक्विड बनाऊंगी अभी, और अगर टाइम रहा तो इसमें मतलब बचेगा तो इसमें डालूंगी, और अगर नहीं बचेगा तो फिर जो है तो ये देखिएगा मैंने सिर्फ बोतल के लिए बनाया है अभी साफ़ सफाई करने के लिए। अब इसमें से बच जाएगा तो उसमें बोतल में रख दूंगी, नहीं तो फिर उसके लिए अलग से बनाऊंगी और आप लोगों के साथ भी उसको शेयर करूंगी, क्योंकि मैं सफाई के लिए उसे बहुत आ, किचन में सफाई के लिए उसे ही शेयर करती हूँ। तो देखिएगा मैंने इसमें डाल दिया है विनेगर और सोडे का लिक्विड, जिसमें मैंने एक ग्लास पानी और आधा ग्लास विनेगर और सोडा और साथ में ये खाने वाला नमक जो है, क्योंकि मैं सेंधा नमक यूज करती हूँ। और ये देखिए मेरा लड्डू भी बाहर है, उसे ये हो रहा है कि मुझे बड़ी माँ कब कमरे में लेगी, तो बार बार उसको यही हो रहा है। और तो ये देखिएगा इसमें ये सब लिक्विड डाल दिया है मैंने और साथ में डाले हैं थोड़े से चावल, जिससे कि इसकी जो गंदगी है बहुत अच्छे से निकल जाए। और मैं लगी हुई हूँ इस काम पे और ये देखिएगा सब सामान मेरा यहीं फैला रखा है मैंने, क्योंकि उठ के जाने की बार बार हिम्मत मेरी नहीं हो रही है। ये सभी बोतलें मुझे साफ़ करनी है, देखिएगा कितनी गंदी हो रही है, इनकी किनारियाँ कितनी गंदी हो रही है ना। तो ये लिक्विड मैं थोड़ा थोड़ा सा इनमें डाल रही हूँ और ये देखिएगा इनमें डाल रही हूँ थोड़े से थोड़े चावल, जिससे कि बोतलें बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएँ। तो बस ये देखिएगा, ये बार बार जा रहा है बार बार आ रहा है कि जिससे कि मुझे ये ले ले गोद में। तो मैं अब क्या करूँ, मैं इसको आज उठाने के मतलब हिम्मत भी मुझे इसको उठाने की नहीं हो रही है, ऐसे खेलने की इसके साथ नहीं हो रही है, क्योंकि आपने भी नोटिस किया होगा ये ज़्यादातर मेरे पास ही रहता है। और ये देखिएगा, ये सभी बोतलों का यही हाल है। तो चलिएगा करते हैं इनकी सफाई और आप लोगों के साथ करते हैं इसको शेयर। तो ये देखिएगा सभी बोतलों में मैं थोड़ा थोड़ा विनेगर वाला जो लिक्विड है वो डाल रही हूँ और थोड़े थोड़े से इसमें चावल डाल रही हूँ। और ये नमक तो मैं डालती ही डालती हूँ, जिससे कि साफ़ सफाई के लिए नमक का विशेष महत्व रहता है। तो ये देखिएगा अब बस अब काफ़ी मतलब पाँच दस मिनट के बाद मैंने जो है ढक्कन मैं थोड़ा सा ये ले लिया है और अब मैं ज़रा बाहर से इसको साफ़ कर लेती हूँ बैठे बैठे। और पता है मैंने बहुत बड़ी गलती क्या कर दी कि मैंने इस इसके नीचे कुछ कपड़ा या कोई चीज़ नहीं रखा, बस विनेगर के दाग मेरे फर्श पर लग गए थे बाद में। तो मुझे ध्यान नहीं रहा इसका कि इतना इफ़ेक्ट इसका रहेगा फर्श में मतलब। चलो कुछ नहीं, कुछ दिनों में दाग निकल जाएंगे। आ, तो ये देखिएगा सारी बोतल को मैं ब्रश से साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि जो ये वाला वो बड़ा वाला ब्रश होता है उससे तो साफ़ होते ही होते हैं, लेकिन इससे क्या होता है ना, जो बोतल की जो किनारियाँ होती हैं वो बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाती है, पानी के जो निशान रह जाते हैं बहुत अच्छे से इससे साफ़ हो रहे थे। तो मैंने कहा चलो यार ये तो सब बहुत अच्छा है। तो ये आ, अब इस टाइम हमारा जो है गर्मी का सीज़न भी स्टार्ट हो गया है और गर्मियों में सर्दियों में तो हम कोई चीज़ अगर ज़्यादा दिन तक चला भी लेते हैं तो भी इतना नुकसान नहीं करती है, लेकिन गर्मियों में बहुत ही जल्दी इन सब चीज़ों में महक आने लगती है। और कभी ज़्यादातर ना ऐसा है ना, कभी कभार जैसे हम बोतल साफ़ करते हैं इनको धूप में रखना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर धूप में रख दो, क्योंकि हम लोग कामकाजी हैं, बाहर रहते हैं, तो जब तक आते हैं तब तक तो धूप गायब हो जाती है। अब संडे के दिन क्या क्या करें यार, समझ में नहीं आता। तो देखिएगा चल रहा है मेरा काम और सभी बोतलों पे लगी हुई हूँ मैं उन्हें घिसने में, क्योंकि खड़े होके काम करना मुश्किल है, इसलिए बैठ के ही काम हो रहा है। तो बने रहिएगा आप मेरे साथ मेरे व्लॉग में। तो किस तरीके से आज सारी बोतलों का मैं आ, किस तरीके से चमकाती हूँ, तो बने रहिएगा मेरे साथ।
तो ये देखिएगा, ढक्कनों को भी अच्छे से मैं साफ़ कर रही हूँ। तो मैंने कहा चले लगे हाथ, वैसे तो ये विम वगैरह से साफ़ हो जाते हैं, जूने वगैरह से साफ़ हो जाते हैं, लेकिन मैंने कहा चलो लगे हैं तो सारा ही काम कर लो, क्योंकि और काम करने की हिम्मत नहीं है तो आज यही काम पकड़ के बैठ गए भैया। और खाना बनाने की भी मुझे हिम्मत सी नहीं लग रही है, क्योंकि ना तो मुझे भूख है और ना ही मेरे हाथ पैरों में ताकत है। पैरों में से मतलब हाथ पैरों में से मतलब ये है कि मेरे बस की, मुझे ये हो रहा है कि मैं कितना खाना बनाऊँ और कितना खाऊँगी और कितना मेरा वेस्ट जाने वाला है, क्योंकि मेरा खाना कई दिनों से वेस्ट जा रहा है, क्योंकि मुझे भूख नहीं लग रही है। परसों रात भी ऐसे ही हुआ, खाना बनाया, भूख नहीं थी, बेटे ने, बेटा कह रहा था मैंने बाहर से खा के आ गया, तो मैंने कहा चलो दो रोटी मैं बना लेती हूँ और फिर क्या कहते हैं, दवाई मुझे खानी है, दो रोटी बना के और सब्ज़ी को तवे में रख के मैं जो मुझे जो प्रॉब्लम हुई है उसके बाद जो मुझे मेरी हालत ख़राब हुई है, सारी सब्ज़ी भी वैसी की वैसी बेकार और ख़राब हो गई रात में, और जो रोटियाँ बना रखी थी वो भी ऐसी पड़ी रही, और जो मुझे वॉमिटिंग हुई रात भर मैं परेशान हूँ। मतलब पता नहीं क्या मुझे मतलब समझ में नहीं आता कि मैं सही रहती हूँ या मतलब मैं बीमार रहती हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आता कि मुझे कभी लगता ही नहीं है कि मैं एक दो दिन के अलावा कि मैं सही हूँ। तो देखिएगा कितनी गंदगी निकल रही है बोतलों में से। और ये तो मेरे साथ खैर रोज़ ही होता है बीमारी का तो। और बोतल में आप देख सकते हैं कि कितना गंद छोड़ दिया है। और अब बस इनको यहाँ सबको बंद करती हूँ। और यहाँ मुझे लग रहा है कि मेरे जो है विनेगर के डब्बे यहाँ लग चुके हैं, इनको थोड़ा सा साफ़ कर लेती हूँ क्योंकि कुछ दिनों में साफ़ हो जाएंगे वैसे, लेकिन फ़र्श में होते नहीं हैं। तो चलिएगा किचन में अब धो लेते हैं इन बोतलों को। अभी तो पानी तेज़ आ रहा है, लेकिन बस मेरा इनको धोते धोते के समय टाइम जाने का, ओ सॉरी, पानी जाने का टाइम हो गया है और पानी जो है बस ऐसे ही हो रहा है। तो ये देखिएगा बिल्कुल भी मेरा ना इस लिक्विड को फेंकने को मन नहीं हो रहा कि इसका अगर कुछ और यूज हो जाता तो इसका भी मैं और यूज कर लेती, लेकिन अभी मुझे कुछ इसका यूज़ समझ में नहीं आ रहा तो मैं फेंक ही देती हूँ। तो देखिएगा बोतलों में से कितना काला निकल रही है, कितना मतलब गंद निकल रहा है, आप देख सकते हैं। तो देखिएगा अब बस सारी बोतलों को चलाती हूँ मैं और साफ़ करती हूँ। तो ये देखिएगा अभी मैं एक बार इनमें ना जूना और मार लेती हूँ बाहर से, क्योंकि पानी अभी आ रहा है तो साफ़ सुथरे से हो जाएंगे। और पानी जाने का टाइम हो रहा है, इस वजह से मैं जल्दी हो रही है कि फटाफट से मैं सभी बोतलों को चमका लूँ। तो आप देख आ, देख रहे होंगे कि बोतलें कितनी चमक गई हैं और कितनी सुंदर हो गई हैं। ऐसा लग रहा है जैसे कि अभी अभी मैंने न्यू बोतल ख़रीदी हूँ। तो ये देखिएगा, ये होता है हम लोग जो घर में हमारी चीज़ें होती हैं उनका हम जब यूज करते हैं ना तो वो बाहर की चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं, अच्छी होती हैं, सुरक्षित होती है, सबसे बड़ी बात है हाइजीनिक नहीं होती हैं। और ये देखिएगा मेरा मग्गा भी बहुत चमक गया है, ब्रश भी चमक गया है, बोतलें भी सारी चमक गई हैं। और अब एक बार बाहर से इन्हें मार लेती हूँ हाथ इनमें, क्योंकि है ना बस आदत जो ख़राब होती है तो हम लोगों की ख़राब ही होती है, जब हम लोगों को चैन नहीं आता है ना कि जहाँ जहाँ जो काम हम कर सकते हैं। तो देख सकते हैं पानी की स्पीड कम हो गई है, पानी जाने लगा है। और बस मैं फिर अब मोटर चला के काम करती हूँ। और बार बार मुझे ना कैमरा लगाना करना ये भी मेरे लिए आफत ही हो रहा है। तो पानी की स्पीड कम हो गई है तो फिर आगे देखते हैं क्या करना है। फिर आपसे मिलती हूँ।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये मैंने सारी बोतलें भर दी हैं और मोटर चलानी पड़ी थी तो सारी बोतलें बहुत ही सुंदर हो गई। जब साफ़ सुथरा सा घर होता है या।
हम किसी चीज़ को अपने हाथ से साफ़ करते हैं और वो इतनी सुंदर लगती हैं तो बहुत ही मन लगता है कि हाँ यार हमने आज कुछ काम किया है और वो अच्छे से वो हो गया। तो ये देखिएगा खोल के दिखाती हूँ, इसके जो साइड में जो थे ना सारे, वो सारे बहुत ही सुंदर से अच्छे से साफ़ हो गए हैं। तो आपको कैसा लगा आज का वीडियो बताइएगा ज़रूर। जो भी मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। आप लोगों के सपोर्ट की हमें बहुत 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 ज़रूरत है। तो इसी के साथ okay, bye bye, good day, take care.